नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है chamatkari totke में। इस चैनल में हम आपके लिए लेकर आते हैं बहुत सारी रोचक जानकारी जो जुड़ी होती है वास्तु शास्त्र, धार्मिक ज्ञान, व्रत पूजन विधि और भारतीय देवी देवताओं के साथ। दोस्तों, कुछ ऐसे चमत्कारिक नुस्खे जो आपके जीवन की हर तरह की परेशानियों को खत्म करने का काम करते हैं। तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए chamatkari totke को और क्लिक कीजिए बेल आइकन पर, जिससे कि आपको हमारे नए वीडियो का अपडेट मिलता रहेगा। दोस्तों, आप हमारे इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि हिंदू धर्म में एक गोत्र में क्यों वर्जित है शादी। जानिए इसका पौराणिक और वैज्ञानिक दृष्टिकोण। दोस्तों, ये तो हम सभी जानते हैं कि हिंदू धर्म में एक ही गोत्र में शादी करना वर्जित है। कई बार ऐसी खबरें सुनाई देती हैं कि एक गोत्र होने के कारण प्रेमी युगल के घर वालों ने शादी से इनकार कर दिया और जब जोड़े ने अपनी मर्जी से शादी की तो उन्हें समाज ने बहिष्कृत कर दिया। दरअसल सनातन धर्म में तीन गोत्र छोड़कर शादी करने की प्राचीन परंपरा चली आ रही है, जिसके मुताबिक पहला गोत्र खुद वर या वधु का, दूसरा माँ का और तीसरा दादी के गोत्र में विवाह करना निषेध माना जाता है। दोस्तों, आज हम आपको इस परंपरा के पीछे की पौराणिक मान्यता और इसकी वैज्ञानिक वजह दोनों के बारे में बताने जा रहे हैं। तो आइए जानते हैं कि आखिर क्यों हिंदू धर्म में एक गोत्र में वर्जित है शादी। दोस्तों, दरअसल गोत्र से अभिप्राय कुल या वंश से होता है। हिंदू धर्म में विश्वामित्र, जमदग्नि, भारद्वाज, गौतम, अत्रि, वशिष्ठ, कश्यप, इन सप्त ऋषियों और आठवें ऋषि अगस्ती की संतान गोत्र कहलाती है। ऐसे में एक ही गोत्र के लोग एक कुटुंब के माने जाते हैं और इस तरह एक ही गोत्र में जन्मे पुरुष और स्त्री भाई बहन होते हैं। ऐसे में शादी करना तो दूर, इस विषय में सोचना भी गलत माना जाता है। इस संबंध में पुराणों और स्मृति ग्रंथों में स्पष्ट निर्देश दिया गया है, जैसा कि आप स्तंभ धर्म सूत्र कहता है, संगोत्राय दुहितरैव प्रेक्षित, यानी समान गोत्र के पुरुष को अपनी कन्या कभी नहीं देना चाहिए। साथ ही समान गोत्र में विवाह करने पर चांडाल पुत्र पुत्री के उत्पन्न होने की बात भी कही गई है। वहीं अपारा कहता है कि अगर कोई जानबूझकर संगोत्रीय कन्या से विवाह करता है तो वो जातिच्युत हो जाता है। सनातन धर्म के हर रीति रिवाज और परंपरा के पीछे कुछ वैज्ञानिक तथ्य होते हैं और एक गोत्र में विवाह न करने के पीछे भी ऐसी ही महत्वपूर्ण वजह है। दरअसल वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो एक गोत्र या कुल में विवाह होने से संतान में जेनेटिक बीमारियों को होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ऐसे में इस तरह के अनुवांशिक दोषों से बचने के लिए सेपरेशन ऑफ जीन्स बहुत जरूरी है, जो कि तभी संभव है जब एक ही कुल या निकट के रिश्ते में शादी ना की जाए। दोस्तों, असल में एक ही गोत्र में शादी करने से होने वाली संतानों में दृष्टि दोष, मानसिक विकलांगता, अपंगता जैसे गंभीर रोग, अनुवांशिक दोष पाए जाते हैं। यही वजह है कि शास्त्रों में एक ही गोत्र में विवाह पर प्रतिबंध लगाया गया है। तो दोस्तों, हम आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। जुड़े रहिए chamatkari totke के साथ। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।